KARJA MUKTI KE SARAL UPAY TOTKE। मित्रों, हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि व्यक्ति को यथासंभव कर्जा लेने से बचना चाहिए। कर्ज लेना किसी को भी अच्छा नहीं लगता, लेकिन कई बार मजबूरीवश या अपनी आवश्यकताओं के कारण लोगों को कर्जा लेना ही पड़ता है। कर्जा लेने वाले व्यक्ति को सामने वाले की बहुत सी सही गलत मनमानी शर्तों को भी मानना पड़ता है। आजकल तो हर छोटा बड़ा आदमी कहीं ना कहीं से मकान, गाड़ी, गृह उपयोगी वस्तुओं, शिक्षा, व्यापार आदि के लिए कर्ज लेता है। कई बार गलत समय पर कर्ज लेने के कारण या किसी भी अन्य कारण से कर्ज लेने के बाद उसे लौटाना व्यक्ति को भारी हो जाता है। वह लाख चाहकर भी कर्ज समय पर नहीं चुका पाता है। उस पर कर्ज लगातार बहुत अधिक पड़ता ही जाता है और कई बार तो उसकी पूरी जिंदगी कर्ज चुकाते चुकाते समाप्त हो जाती है। यहाँ पर हम शास्त्रों और प्राचीन मान्यताओं के अनुसार कर्ज लेने व देने संबंधी कुछ आसान से उपाय बता रहे हैं। इन पर अमल करने पर निश्चित ही आपका कर्ज बिल्कुल समय से सुविधानुसार आपके सिर से उतर जाएगा। कर्जा मुक्ति मंत्र। एक डैश ओम ऋण मुक्तेश्वर महादेवाय नमः। दो डैश ओम मंगलामूर्तये नमः। तीन डैश ओम गण ऋणहर्ताय नमः। इनमें से किसी भी मंत्र के नित्य कम से कम एक माला के जप से व्यक्ति को अति शीघ्र कर्जे से मुक्ति मिलती है। एक, पूर्णिमा व मंगलवार के दिन उधार दें और बुधवार को कर्ज लें। दो, कभी भूल कर भी मंगलवार को कर्ज न लें एवं लिए हुए कर्ज की प्रथम किश्त मंगलवार से देना शुरू करें। इससे कर्ज शीघ्र उतर जाता है। तीन, कर्ज मुक्ति के लिए ऋणमोचन मंगलवार स्तोत्र का पाठ करें। चार, कर्जे से मुक्ति पाने के लिए लाल मसूर की दाल का दान दें। पाँच, अपने घर के ईशान कोण को सदैव स्वच्छ व साफ रखें। छह, ऋणहर्ता गणेश स्तोत्र का शुक्ल पक्ष के बुधवार से नित्य पाठ करें। सात, बुधवार को सवा पाव मूंग उबालकर घी शक्कर मिलाकर गाय को खिलाने से शीघ्र कर्ज से मुक्ति मिलती है। आठ, सरसों का तेल मिट्टी के दिए में भरकर फिर मिट्टी के दिए का ढक्कन लगाकर किसी नदी या तालाब के किनारे शनिवार के दिन सूर्यास्त के समय जमीन में गाड़ देने से कर्ज मुक्त हो सकते हैं। नौ, घर की चौखट पर अभिमंत्रित काले घोड़े की नाल शनिवार के दिन लगाएं। दस, यदि व्यक्ति अपने घर के मंदिर में मां लक्ष्मी की पूजा के साथ इक्कीस हकीक पत्थरों की भी पूजा करे, फिर उन्हें अपने घर में कहीं पर भी जमीन में गाड़ दे और ईश्वर से कर्जे से मुक्ति दिलाने के लिए प्रार्थना।